हेलो स्टूडेंट, आज हम करते हैं क्लास इलेवेंथ में वर्कशीट स्माइल प्रोग्राम से जो आई है, सम्मिश्र संख्या की सत्रह बारह दो हज़ार इक्कीस की है और सात जनवरी दो हज़ार बाईस को ये वर्कशीट आई है। इसमें भी सम्मिश्र संख्याओं को पोलर रूप में चेंज करना है तो हमारे पास जो फ़र्स्ट क्वेश्चन है, इसको हम पोलर रूप में चेंज करेंगे तो जेड का मान हम मान लेते हैं ये one minus iota under root तीन। तो इसका जो रियल जेड है वो तो है एक और काल्पनिक जेड है वो है माइनस का अंडर रूट तीन। जब हम मोड जेड निकालेंगे मतलब आर निकालेंगे तो आ जाएगा रियल जेड का वर्ग प्लस काल्पनिक जेड का वर्ग और दोनों को जोड़ देंगे, अंडर रूट कर देंगे तो ये आंसर आ जाएगा दो। एक प्लस तीन चार चार का वर्गमूल दो। अब हम निकालेंगे टेन अल्फ़ा। टेन अल्फ़ा होता है काल्पनिक जेड बटे में रियल जेड, ठीक है। मान रखेंगे तो आ जाएगा प्लस का अंडर रूट तीन, मोड लगा है तो इसलिए प्लस हो जाएगा। अंडर रूट तीन टेन पाई बटे तीन पर होता है तो अल्फ़ा का मान आ गया पाई बटे तीन, ठीक है। अब देखो जो हमारे पास जेड था ना, जेड का मतलब ये था one minus iota under root तीन, मतलब one comma minus under root तीन था, तो मतलब जो जेड है वो फोर्थ चतुर्थांश में है। फोर्थ चतुर्थांश में थीटा का मान होता है माइनस अल्फ़ा, मतलब ये आ जाएगा माइनस का पाई बाई थ्री। तो पोलर फॉर्म जो होगी वो होगी r cos theta plus iota sine theta, तो मतलब ये आ जाएगा टू कोस माइनस पाई बटे तीन plus iota sine minus pi बटे तीन। ओके, अब हम इसका सॉल्यूशन आप एक किया हुआ है उसमें से नोट कर लो। देखो जेड दे रखा है, इसको एक्स को लिख दिया एक वास्तविक भाग कोमा काल्पनिक भाग, वास्तविक एक है काल्पनिक माइनस तीन है, आर निकालते हैं दोनों दोनों को वर्क करके जोड़ दिया तो दो आ गया। टेन अल्फा का फॉर्मूला लगा दिया, यहाँ मान रख दिया, मोड है तो इसलिए प्लस में आ गया अंडर रूट तीन, ये टेन पाई बटे तीन पर होता है तो अल्फा आ गया पाई बटे तीन। ये x positive y negative fourth quadrant में होता है, तो जो कॉम्प्लेक्स नंबर है जेड वो फोर्थ चतुर्थांश में है, तो थीटा का मान माइनस अल्फा मतलब माइनस पाई बटे तीन। पोलर रूप जो होता है ध्रुवीय रूप इसका z equal to r cos theta plus iota sine theta, Hindi में कहते हैं ध्रुवीय रूप पोलर फॉर्म को। तो आंसर आ गया टू कोस माइनस पाई बटे तीन plus iota sine minus pi बटे तीन। सेकंड क्वेश्चन है जेड बराबर माइनस अंडर रूट माइनस बाईस बटे सात, तो इसको ऐसे लिख देते हैं अंडर रूट माइनस बाईस बटे सात आयोटा, क्योंकि अंडर रूट के अंदर नेगेटिव का चिन्ह है।
तो इसका जो रियल भाग हो गया वो तो हो गया ज़ीरो, और जो काल्पनिक भाग हो गया हमारे पास इमेजिनरी जेड वो आ जाएगा माइनस का बाईस बटे सात, ठीक है। तो जो ये बिंदु आएगा ये आएगा zero comma minus under root का बाईस बटे सात, माइनस बारह अंडर रूट से। मतलब ये भी हमारे पास क्या है, नेगेटिव वाई अक्ष पर है, नीचे की ओर है। और कोणांक निकालने के लिए देखो क्या होगा, जो टेन अल्फा होगा वो होगा इमेजिनरी जेड बटे में रियल जेड, मतलब जब मान रखेंगे ना तो ये अनंत आ जाएगा। तो tan alpha equal to tan pi बटे दो, तो अल्फा का मान आ गया पाई बटे दो। जेड जो है ना वो नेगेटिव वाई अक्ष पर स्थित है, तो जो थीटा है ना या तो थर्ड क्वाड्रेंट का ले लो या फोर्थ का, तो मैं थर्ड क्वाड्रेंट का लेता हूँ माइनस पाई प्लस अल्फा, तो माइनस पाई प्लस पाई बटे दो तो आ जाएगा माइनस पाई बटे दो। मतलब जो कोणांक निकालना है हमने, कोणांक थीटा को कहते हैं, माइनस पाई बटे दो। अब इसको यहाँ से नोट कर लो, जैसे ये जेड है इसको लिख दिया माइनस अंडर रूट बाईस बटे सात आयोटा, ये बिंदु हो गया real Z imaginary Z, tan alpha imaginary बटे रियल, या दोनों के मान रख दिए काल्पनिक बटे वास्तविक, या अनंत आ गया। तो tan alpha equal to tan pi बटे दो, अल्फा पाई बटे दो। अब क्या है, जो जेड है वो क्या है, नेगेटिव वाई अक्ष पर स्थित है, तो थीटा का मान minus pi plus alpha, minus pi plus pi बटे दो, माइनस पाई बटे दो, तो जो कोणांक आ जाएगा हमारे पास माइनस पाई बटे दो। थर्ड क्वेश्चन में पोलर फॉर्म में चेंज करना है, लेकिन ये जो जेड है ना ये थोड़ा सा सही कर लेना क्वेश्चन में। कोस पाई बटे चार माइनस या आयटा होना चाहिए, आयटा लिखा नहीं हुआ, साइन पाई बटे चार, तो आयटा लिख लेना। तो कोस पाई बटे चार का मान आ जाएगा एक बटे अंडर रूट दो, आयटा ये भी आ जाएगा एक बटे अंडर रूट दो, तो लघुत्तम ले लेंगे अंडर रूट दो, ये आ जाएगा एक माइनस आयटा बटे में अंडर रूट दो, अंडर रूट दो से अंडर रूट दो कट जाएगा तो ये आ जाएगा एक माइनस आयोटा। तो हम इसको यहाँ से नोट कर लो, ये जेड हो गया, या कोस पाई बटे चार और साइन बटे बटे चार का मान रख दिया, अंडर रूट दो लघुत्तम ले लिया तो अंडर रूट दो से अंडर रूट दो कट गया, तो आंसर आ जाएगा one minus iota. Fourth question है जेड बराबर, ये तो है वन प्लस आयोटा और दूसरी ब्रैकेट में है टू प्लस आयोटा और बटे में है थ्री माइनस आयोटा। हम क्या करेंगे, ऊपर नीचे तो इन दोनों को गुना कर देंगे और थ्री प्लस आयोटा से ऊपर नीचे गुना भी कर देते हैं क्योंकि हम इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करेंगे। ऊपर जब गुना करेंगे ना तो ये आ जाएगा दो, इसको गुना किया एक को आयोटा से गुना किया तो आ जाएगा आयोटा, दो को आयोटा से गुना किया तो दो आयोटा, आयोटा को आयोटा से गुना किया आयोटा स्क्वायर, नीचे बनेगा A square minus B square, मतलब तीन का स्क्वायर माइनस आयोटा का स्क्वायर, और बाहर पड़ा है तीन प्लस आयोटा।
तो ऊपर आइटा स्क्वायर की जगह माइनस एक रख देंगे तो ये आ जाएगा दो माइनस एक और दो आइटा प्लस आइटा ये आ जाएगा तीन आइटा और नीचे आ जाएगा नौ आइटा स्क्वायर की जगह माइनस एक रखेंगे तो प्लस एक और बाहर पड़े तीन प्लस आइटा। तो दो माइनस एक एक बच जाएगा तो इसको लिख दूंगा एक प्लस तीन आइटा, तीन प्लस आइटा और बटे में दस। फिर ऊपर गुना कर देंगे तो आ जाएगा एक को तीन से गुना कर देंगे तीन, फिर एक को आइटा से गुना करेंगे तो आ जाएगा आइटा प्लस फिर तीन आइटा को तीन से नौ आइटा, तीन आइटा स्क्वायर और बटे में दस। आइटा स्क्वायर की जगह माइनस एक रख देंगे तो हमारे पास आ जाएगा तीन माइनस तीन और नौ आइटा प्लस आइटा ये बन जाएगा दस आइटा बटे में दस। तीन से तीन कट गया, दस से दस कट जाएगा तो ये आ जाएगा आइटा, मतलब जेड का मान तो आ गया आइटा। ठीक है, हमने कोणांक और मापांक लिखना है सिर्फ इसमें। ठीक है, तो रियल जेड का मान हो जाएगा ज़ीरो, काल्पनिक जेड का मान आ जाएगा एक। तो मापांक क्या आएगा, रियल भाग का वर्ग मतलब जीरो का वर्ग प्लस एक का वर्ग, आंसर आ जाएगा एक। टेन अल्फा निकालेंगे, टेन अल्फा क्या आएगा, इमेजिनरी जेड बटे में रियल जेड। ठीक है, तो ये आ जाएगा अनंत, मतलब टेन पाई बटे दो, मतलब अल्फा का मान आ गया पाई बटे दो। जेड हमारे पास आइटा था मतलब जीरो कोमा वन, मतलब पॉजिटिव वाई अक्ष। तो पॉजिटिव वाई अक्ष होगा तो मतलब हम फर्स्ट क्वाड्रेंट लेंगे या थर्ड। ठीक है, तो कोणांक जो थीटा का मान आ जाएगा, हम फर्स्ट वाला ले लेते हैं अल्फा मतलब पाई बटे दो, तो कोणांक आ जाएगा पाई बटे दो। जेड हमारे पास है one plus iota, two plus iota, three minus iota. ऊपर दोनों को गुना कर दिया तो ये आ जाएगा, और ऊपर नीचे तीन प्लस आइटा से गुना कर दिया, आइटा स्क्वायर का मान माइनस वन तो ये आ जाएगा two minus one, two iota plus iota ये आ जाएगा थ्री आइटा। तो टू माइनस वन वन हो गया, one plus three iota, three plus iota, नीचे आइटा स्क्वायर की जगह माइनस एक रखा तो प्लस एक हो गया, नौ प्लस एक, नौ प्लस एक दस हो गया, आइटा स्क्वायर की जगह माइनस एक रखा तो ये माइनस तीन हो गया, तीन से तीन कट गया, नौ आइटा प्लस आइटा दस आइटा बटे में दस, दस से दस कट गया तो ये आ जाएगा आइटा। ठीक है, तो जो रियल भाग हो गया वो जीरो, काल्पनिक भाग हो गया वन, और ये रियल कोमा काल्पनिक, तो मतलब ये पॉजिटिव वाई अक्ष। पॉजिटिव वाई अक्ष का मतलब है या तो हम फर्स्ट में लेंगे या सेकंड में लेंगे थीटा को।
जेड निकालना है तो जेड का मान क्या आ जाएगा, दोनों को वर्ग करके जोड़ के अंडर रूट कर दिया तो जेड का मान आ गया वन। टेन अल्फा होता है काल्पनिक बटे वास्तविक, एक बटे ज़ीरो अनंत, अनंत को लिख दिया टेन पाई बटे दो, अल्फा का मान आ गया पाई बटे दो। अब देखो क्या है कि जो जेड है वो पॉजिटिव वाई अक्ष पर स्थित है, तो थीटा का मान पाई बटे दो, कोणांक आ जाएगा पाई बटे दो। सममिश्र संख्या का कोणांक व मापांक ज्ञात कीजिए तो जेड का मान under root two minus under root three. हमें पता है जो अंडर रूट थ्री होता है ना वो अंडर रूट टू से बड़ा होता है, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे लिख देता हूँ, माइनस कॉमन ले लिया under root three minus under root two, काल्पनिक भाग के लिए जीरो प्लस आइटा लिख देते हैं, ठीक है। तो जो रियल भाग हो गया वो तो क्या हो गया, real Z minus under root तीन माइनस अंडर रूट टू, और इमेजनरी जो जेड हो गया वो आ गया ज़ीरो। तो मतलब इसमें जो बिंदु होगा ना वो माइनस एक्स कोमा वाई की फॉर्मेट में होगा, मतलब ये तो नेगेटिव होगा और ये नेगेटिव एक्स और वाई ज़ीरो है। मोड जेड निकालेंगे मतलब मापांक निकालना है तो ये रियल का वर्ग, रियल का वर्ग मतलब माइनस अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट टू का स्क्वायर प्लस ज़ीरो का स्क्वायर, तो माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा तो अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट टू का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा अंडर रूट तीन minus under root two. Tan alpha, tan alpha हमारे पास होता है इमेजनरी जेड बटे में रियल जेड, ठीक है। तो इमेजनरी जेड हमारे पास ज़ीरो है तो ये ज़ीरो आ जाएगा, मतलब tan alpha equal to tan zero, तो अल्फा का मान क्या आ जाएगा ज़ीरो। अब ये जो बिंदु है ना ये इस फॉर्मेट में है माइनस एक्स कोमा ज़ीरो में, मतलब ये नेगेटिव एक्स अक्ष पर है। तो नेगेटिव एक्स अक्ष के लिए या तो हम दूसरा चतुर्थांश लेंगे या तीसरा, दोनों ही सही है, ठीक है। तो दूसरा चतुर्थांश में जो थीटा होता है वो होता है पाई माइनस अल्फा, मतलब पाई माइनस ज़ीरो पाई। तीसरा लेंगे तो माइनस पाई आएगा, दोनों आंसर सही है, तो कोणांक आ जाएगा हमारे पास पाई। तो इसमें से आप देख लो, जैसे Z under root two minus under root three, minus common ले लिया क्योंकि अंडर रूट थ्री क्या है, अंडर रूट टू से बड़ा होता है, ठीक है। तो ये माइनस एक्स और जीरो के रूप में आ गया, मतलब नेगेटिव एक्स अक्ष पर होगा। तो रियल पार्ट काल्पनिक पार्ट, तो मापांक निकालेंगे तो रियल का वर्ग काल्पनिक का वर्ग माइनस का वर्ग प्लस होता है, तो आ जाएगा अंडर रूट तीन माइनस अंडर रूट दो। टेन अल्फा इमेजिनरी बटे रियल, तो ये आ जाएगा ज़ीरो। जेड माइनस एक्स अक्ष पर स्थित है तो दूसरे चतुर्थांश वाला ले लिया, पाई माइनस अल्फा, अल्फा का मान ज़ीरो है तो कोणांक हमारे पास आ गया पाई।
ये हमारे पास वही है पोलर रूप के लिए हमने कैसे कैसे करना था। ये चार्ट है जो पोलर रूप के लिए है, ये प्रथम चतुर्थांश के लिए theta alpha, theta pi minus alpha दूसरे के लिए, minus pi plus alpha third के लिए और फोर्थ के लिए माइनस अल्फा। यहाँ एक्स और वाई दोनों प्लस में होते हैं, एक्स नेगेटिव वाई प्लस, यहाँ दोनों negative, x plus y negative. ये पॉजिटिव एक्स अक्ष, नेगेटिव एक्स अक्ष, पॉजिटिव वाई, नेगेटिव वाई। तो पॉजिटिव वाई के लिए इन दोनों में से कोई ले लो, नेगेटिव वाई के लिए इन दोनों में से कोई ले लो। Okay, thank you.